तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Infosys Ltd के बारे में। तो गाइस, इन्फोसिस एक बड़ा सपोर्ट ले रहा है, तो कहाँ पर आपको बाय करना है वो हम डिस्कस करेंगे, और ये सपोर्ट लेवल कैसे क्रिएट हुआ है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और गाइस, यहाँ पर अगर देखा जाए तो इन्फोसिस एक फास्टेस्ट ग्रोइंग, यहाँ पर अगर देखा जाए तो आईटी स्टॉक है, फास्टेस्ट ग्रोइंग आईटी स्टॉक इसे हम कह सकते हैं। और टीसीएस के बाद इंडिया में जो सेकंड लार्जेस्ट आईटी कंपनी है वो है इन्फोसिस। तो गाइस, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। और आईटी सेक्टर एक दमदार स्टॉक है, बट गाइस कहीं ना कहीं यहाँ पर कई टाइम से इनके रिजल्ट्स के बावजूद भी हमें एक गिरावट देखने को मिली मार्केट में, और मार्केट का इफेक्ट सीधा पड़ा इन आईटी स्टॉक्स पे। तो मार्केट अगर गिरता है तो आईटी स्टॉक भी गिरते हैं गाइस, तो इन्फोसिस में भी बड़ी गिरावट आई रिजल्ट्स के बावजूद। और विप्रो, टीसीएस, आईटीसी यहाँ पर जो का, सॉरी गाइस आईटीसी नहीं इन्फोसिस, तो कई सारे ऐसे जो आईटी सेक्टर के स्टॉक है वो गिर रहे हैं, बट कहीं ना कहीं अब ये सपोर्ट ले चुका है। तो सपोर्ट कहाँ पर लेगा तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और काफ़ी कुछ बातें करेंगे। अगर आप इफ अगर आप एक बिगिनर हो, एज अ बिगिनर आप बड़े स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इन्फोसिस एक सही स्टॉक है आपके लिए। तो बिल्कुल गाइस, यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। और telegram चैनल पे अगर ज्वाइन होना है इंट्राडे कॉल्स के लिए तो बिल्कुल लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो सकते हो। सो गाइस, बात कर रहे हैं यहाँ पर हम Infosys Ltd के बारे में। करंट प्राइस क्या है, सोलह सौ पिचासी रुपये अस्सी पैसे पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। सात रुपये बीस पैसे तक का स्टॉक ने रिटर्न दिया है और देखा जाए zero point forty three percent के हिसाब से एक इंक्रीमेंट स्टॉक में नज़र आ रहा है। सो गाइस, यहाँ पर हमने बात कर ली कि स्टॉक में कहाँ पर क्या रैली है, और वही गाइस अगर देखा जाए तो गिरावट कितनी स्टॉक में नज़र आई, पाँच दिन में स्टॉक कितना गिर गया था तो आप देख सकते हो गाइस, पाँच दिन में स्टॉक यहाँ से यहाँ तक आ गया और गिरावट एक सौ चार रुपये पिचानवे पैसे की आपको नज़र आएगी 5.86% के हिसाब से। तो गिरावट इसमें काफ़ी स्ट्रांगली गिरावट यहाँ पर हमें देखने को मिल रही थी। और वही अगर देखा जाए तो एक महीने में तो यहाँ पर हद से ज़्यादा स्टॉक गिर गया है। इस लेवल के अंदर एक कंसोलिडेट कर रहा था काफ़ी टाइम से, अगर देखा जाए तो इसी लेवल के अंदर कंसोलिडेटेड स्टॉक कर रहा था। बट गाइस यहाँ से स्टॉक में जो गिरावट आई, यहाँ पर निफ्टी वीक था, बैंक निफ्टी वीक था और मार्केट वीक था, तो इसके कारण से गिरावट थी और एक सौ निन्यानवे रुपये पचहत्तर पैसे तक स्टॉक गिर गया minus ten point fifty nine percent के हिसाब से। और छः महीने में अगर देखो तो ग्रोथ एक झटके में कैसे नीचे आ गई वो आपको यहाँ पर दिखेगा।
आप देख सकते हो कि कंटिन्यू स्टॉक में एक राइजिंग बिल्कुल एक तगड़े तरीके से स्टॉक बढ़ रहा था गाइस। आप देख सकते हो क्या मोमेंटम था स्टॉक का। मोमेंटम अगर आप देखो तो तगड़े मोमेंटम के साथ स्टॉक बढ़ रहा था और गिरावट सडन इसमें गिरावट आई यहाँ से। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है गाइस, एक इतना, अ, कंटिन्यू स्टॉक एक कंसिस्टेंट तरीके से स्टॉक अगर बढ़ रहा है और गिरावट आ जाए तो काफ़ी बड़ी बात है। और अड़सठ रुपये अस्सी पैसे तक स्टॉक में बढ़त है और 4.25% के हिसाब से तो गिरावट काफ़ी बड़ी हमें देखने को मिली है। सो गाइस इसके चार्ट को समझना इंपॉर्टेंट है, तो चार्ट को हम समझ लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर पहले हम बात करेंगे डे वन चार्ट फ्रेम पर। डे वन चार्ट फ्रेम पर हम बात करेंगे Infosys Ltd NSE में। और गाइस वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक चीज़ तो आपको दिख गई होगी, एक पर्टिकुलर Support Level हमारे पास है इन्फोसिस में। और देखा जाए तो कुछ इस तरीके से रेजिस्टेंस सपोर्ट का गेम चल रहा है। रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, सपोर्ट है, सपोर्ट है, रेजिस्टेंस, फिर रेजिस्टेंस लिया, फिर सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर सपोर्ट लिया और फिर नीचे आया। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर एक सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है और कहीं ना कहीं गाइस यहाँ पर एक कंसिस्टेंट तरीके से स्टॉक बढ़ रहा था और अचानक आ गई एक गिरावट। तो मैं वही कहना चाहता हूँ कि इस पर्टिकुलर लेवल पे इन्फोसिस सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट ले लिया है तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि यहाँ से एक बड़ा हाई लगे, यहाँ से बड़ा हाई लगे और स्टॉक जाए दो हज़ार रुपये तक। बिल्कुल एक जा सकता है गाइस, क्योंकि बड़े-बड़े टारगेट्स भी बड़े-बड़े फर्म्स द्वारा इसमें दिए जा रहे हैं। और बिल्कुल यहाँ पर जो हमारा टारगेट है लॉन्ग टर्म के हिसाब से ऊपर ही आपको रखना चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक बिल्कुल एक fastest growing IT sector stock है। और गाइस वही मैं बताना चाहता हूँ कि अगर देखो तो काफ़ी अपसाइड डाउन्स मोमेंटम हमें स्टॉक में देखने को मिल रहा है, काफ़ी अपसाइड डाउन्स मोमेंटम है। और मैं बिल्कुल यहाँ पर श्योर हूँ कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा और यहाँ पर जिस तरीके से नीचे आया फिर ऊपर गया, फिर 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 ये नीचे आया और यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर गया। और आप देख सकते हो दो हज़ार रुपये तक स्टॉक पहुँच गया, पहुँच सकता है अगर यहाँ से एक जंप लगाता है तो। बिल्कुल गाइस मेरे को तो यहाँ पर क्लियर लग रहा है कि यहाँ पर एक हेवी क्वांटिटी में बाइंग आने वाली है, लोग यहाँ ही से स्टॉक्स को उठाने वाले हैं। इन्फोसिस में कोई मौका नहीं छूटने वाला है, तो बिल्कुल पीछे नहीं रहना है, खरीद सकते हो क्योंकि एक तरीके से यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट ले रहा है तो बिल्कुल यहाँ से ये ऊपर जाएगा ही जाएगा। वही गाइस आप देख सकते हो, अगर मान लीजिए अगर इस लेवल को एक ब्रेकडाउन दे देता है, ब्रेकडाउन कर देता है तो नीचे कहाँ पर आ सकता है, 1575 के लेवल तक फिर ये नीचे आ सकता है। अगर यहाँ पर मार्केट डाउन रहता है और स्टॉक में भी ये ब्रेक कर देता है नीचे के लेवल्स तक, तो यहाँ पर आ सकता है 1575 के लेवल तक। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर देखा जाए तो कंसोलिडेट किया था स्टॉक ने काफ़ी दिनों तक, फिर ऊपर गया था।
और फिर अगर ये ब्रेक कर देता है 1575 के लेवल को भी तो ये आएगा सीधा कहाँ पर, 1473 के लेवल तक। क्यों? क्योंकि यही से स्टॉक में एक रिजेक्शन आया था बड़ा वाला, फिर यहाँ से ब्रेकआउट मिलके ऊपर गया था, फिर ऊपर गया, फिर सपोर्ट ले रहा है, फिर ऊपर जा रहा है। तो कुछ इस तरीके के पैटर्न्स यहाँ पर बंद रहेगा। तो बिल्कुल आपको यहाँ पर पैटर्न्स मैंने आपको बता दिए हैं। और गाइस यहाँ पर ऐसे ही पैटर्न्स मैं अपने telegram चैनल पे हमेशा अपडेट करता हूँ, तो telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो Infosys का मार्केट कैप क्या है, मार्केट कैप के हिसाब से तो बिल्कुल ये एक तगड़ा स्टॉक है, लार्ज कैप स्टॉक है और 7.06 लाख करोड़ का स्टॉक का मार्केट कैप है और पी रेशियो है 33.16 का और डिविडेंड स्टॉक कितना देता है गाइस, 1.78% का स्टॉक डिविडेंड भी देता है। ओपन कहाँ हुआ था तो सोलह सौ इक्यासी रुपये पे स्टॉक ओपन हुआ था, हाई लगाया था सत्रह सौ सत्ताईस रुपये पचपन पैसे का और लो लगाया था सोलह सौ उनासी रुपये पचास पैसे का। वही गाइस अगर देखा जाए यहाँ पर क्या फिफ्टी टू वीक्स का हाई है, उन्नीस सौ तिरपन रुपये नब्बे पैसे का इसका हाई है, बारह सौ इकतीस रुपये का यहाँ पर लो भी देखने को मिल जाएगा। रेजिस्टेंस की बात करूँ सत्रह सौ सोलह रुपये का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल सत्रह सौ पैंतालीस रुपये अस्सी पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल सत्रह सौ चौंसठ रुपये जीरो पाँच पैसे का है। Support Level में सोलह सौ उनसठ रुपये पचानवे पैसे का फर्स्ट Support Level है, सेकंड Support Level सोलह सौ उनपचास रुपये सत्तर पैसे का है और थर्ड Support Level सोलह सौ उन्नीस रुपये नब्बे पैसे का दिखाई दे देगा। रजिस्ट यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस अगर देख लो तो प्राइस परफॉर्मेंस अच्छा इंक्रीमेंट था, बट अभी ये डाउन ट्रेंड की ओर है। वन वीक का price performance minus five point five seven percent आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा गाइस। वही अगर वन मंथ के प्राइस परफॉर्मेंस की मैं बात कर लूँ तो वहाँ पर minus ten point sixty nine percent है और थ्री मंथ्स का भी माइनस में ही है, कितना minus one point zero four percent. वही गाइस अगर बात कर ले यहाँ पर ईयर ऑन हाफ की तो टेन पॉइंट सिक्सटी एट परसेंट तक ये माइनस में दिखाई दे देगा। गाइस बात करूँ अगर वन ईयर के प्राइस परफॉर्मेंस की तो पॉजिटिव है thirty two point thirteen percent जो कि है बिल्कुल पॉजिटिव। थ्री इयर्स का one hundred and thirty one point sixty four percent positive है। तो गाइस कहीं ना कहीं एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है ऐसे बिग स्टॉक्स में बाइंग करने के लिए। यहाँ पर अगर बात कर ले यहाँ पर वॉल्यूम्स की तो वन करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है स्टॉक में और फ्राइडे के दिन, यानी मैं कल की बात करूँ तो वन करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू था और सेवेंटी एट लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और एस्टरडे में वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिलेगा और सेवेंटी नाइन लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा।
वही अगर वन वीक के एवरेज की बात कर लूँ तो 95 लाख का ट्रेड वैल्यू था और 62 लाख का था कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में 70 लाख का ट्रेड वैल्यू और 42 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। तो गाइस ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज हमने दोनों ही डिस्कस कर लिया और काफ़ी तगड़े यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं वॉल्यूम्स भी, मतलब हैवी क्वान्टिटीज़ में यहाँ पर शेयर्स को उठाया जा रहा है और 100% बाइंग है गाइस, 100% लोग कह रहे हैं बाइंग के लिए। रेवेन्यूज़ की बात करें तो रेवेन्यूज़ अच्छे खासे बड़े हैं स्टॉक के। साथ ही बात करें अगर नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट भी आप देख सकते हो गाइस, 2021 का नेट प्रॉफिट यहाँ पर 19,423 करोड़ के आसपास दिखाई दे देगा। वही अगर बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 13.12% की है, एफ I S की 33.17% की है, डी I की होल्डिंग 16.31% की और पब्लिक होल्डिंग है 37.06%। अदर्स की बात करूँ 0.34% की होल्डिंग दिख जाएगी। तो गाइस ओवरऑल Infosys को छोड़ना नहीं है क्योंकि यही मौका है बाय करने के लिए। तो गाइस वीडियो को अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.